दोस्तों क्या आपको पता है जब भी आप YouTube पर वीडियोस अपलोड करते हैं तो आपका videoviral नहीं होता है। लेकिन दोस्तों यहीं पे मैं बात करूं बड़े-बड़े क्रिएटर का, जैसे कि टेक्निकल योगी हो गए, मनोज भाई हो गए, या फिर हम लोगों का अभी चैनल ले सकते हैं, टेक चैंपियन सपोर्ट का चैनल ले सकते हैं। तो इन सब चैनल पर जब भी वीडियोज़ को अपलोड करते हैं, मैं भी पर्सनली जब भी वीडियोज़ को अपलोड करता हूँ तो हम लोग का वीडियो क्या होता है कि वायरल हो जाता है, हंड्रेड परसेंट वायरल हो जाता है। दोस्तों जैसे कि मैं भी अपने यूट्यूब चैनल पर जब भी वीडियोस को अपलोड करता हूं तो आप मेरे पुराने वीडियोस को देख सकते हैं, जो कि दो दिन तीन दिन बाद हंड्रेड परसेंट वो videoviral हो जाता है, वीडियो रैंक कर जाता है और उसमें अच्छा खासा व्यूज भी आ जाता है। तो आखिर हम लोगों का जो वीडियोस होता है आखिर कैसे रैंक कर जाता है, वायरल क्यों हो जाता है? जबकि दोस्तों आप लोग भी जब भी वीडियोस अपलोड करते हो तो अच्छे से वीडियोस को अपलोड करते हो, एसईओ भी सही से करते हो, थंबनेल भी सही से लगाते हो, टैग टाइटल डिस्क्रिप्शन जितना चीज़ होता है सब चीज़ आप लोग सही से फील करते हो, फिर भी उसके बावजूद आप लोगों का videoviral क्यों नहीं होता है? जबकि दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूँ टेक चैंपियन सपोर्ट हमारे चैनल को ले सकते हैं, अभी राठौड़ ले सकते हैं, या फिर मनोज भाई ले सकते हैं, टेक्निकल योगी सर ले सकते हैं। तो इन सब चैनल पर जब भी वीडियोस अपलोड किए जाते हैं तो हंड्रेड परसेंट videoviral हो जाता है। तो क्यों होता है? तो इसका आपको रीजन पता है? दोस्तों यहाँ पे दरअसल बात क्या है, जो आपको जितने भी जो बड़े-बड़े क्रिएटर आपको दिखाई दे रहा है, तो इन सब चैनल पर जो videoviral हो जाता है तो videoviral क्यों हो जाता है पता है? इसका एक राज है जो आप लोगों को बिल्कुल भी कोई भी नहीं बताता है, कोई भी Youtuber आपको नहीं बताता है, वो अपने वीडियोस में यूज करता है। दोस्तों जैसे कि हम भी पर्सनली मैं भी यूज करता हूँ, तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों को भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे एक राज है दोस्तों, हम लोग क्या करते हैं कि जब भी यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड करते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन का मदद लेता हूँ। हम लोग जो कुछ एप्लीकेशन होता है उसका सहारा लेकर अपने वीडियो को वायरल कराते हैं। दोस्तों एप्लीकेशन का हो सकता है कि आप पहले से नाम सुने होंगे, जो एप्लीकेशन मैं आपको बताने वाला हूँ एप्लीकेशन का नाम आप लोग पहले सुने होंगे, और यहाँ पे बड़े-बड़े क्रिएटर उस एप्लीकेशन का नाम भी आप लोगों को बताता है, उसके बारे में वीडियोस भी बनाकर आपको दिखाता है। लेकिन दोस्तों दरअसल यहाँ पे आप लोगों को ये नहीं बताता है जो कि पर्सनली मैं उसको कैसे यूज करता हूँ, खुद वो कैसे यूज करता है उस एप्लीकेशन को, उस प्रोसेस को आपको नहीं बताता है। आप लोगों को यहाँ पे दूसरा प्रोसेस बताता है, इस एप्लीकेशन को ऐसे यूज करना है, ऐसे करना है, लेकिन दोस्तों वो खुद किस तरह से उस एप्लीकेशन को यूज में ला रहा है इसका प्रोसेस आप लोगों को नहीं बताता है। दोस्तों यहाँ पे उस एप्लीकेशन में बस आपको दो काम करना है। अपने वीडियोस को जब भी अपलोड करते हैं तो अपलोड हो जाने के बाद उसके बाद तुरंत एक से दो मिनट के बाद आपको उस एप्लीकेशन में बस दो काम करना है। और पर्सनली सभी क्रिएटर करते हैं, लेकिन आपको वो काम नहीं बताता है। आपको बताता है उस एप्लीकेशन के बारे में दूसरा सेटिंग बता देता है, लेकिन वो जो पर्सनली यूज करता है वो आपको बताता ही नहीं है। तो आज की इस वीडियो में चलिए आपको बताने वाला हूँ, लाइव आपको करके दिखाऊंगा जो कि हम लोग आखिर अपने यूट्यूब चैनल का जो वीडियो होता है वायरल, तो वो videoviral होने के पीछे क्या राज है और कौन सी एप्लीकेशन का हम लोग सहारा लेते हैं जिनकी वजह से दोस्तों हम लोग के यूट्यूब चैनल में videoviral होता है। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले कल का आप यहाँ पे विनर देख सकते हैं। तो इस भाई का चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया हूँ एंड अपने कम्युनिटी पोस्ट में, अपने टेलीग्राम चैनल पर, तो जाके भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो एंड इसके चैनल को सपोर्ट करो। और दोस्तों अगर नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर चाहते हैं, अगर अपने चैनल को प्रमोशन करवाना चाहते हो तो आपको क्या करना है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में आपको प्यारा सा कमेंट कर देना। उसके बाद दोस्तों अगर नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आते हैं तो आपका चैनल का लिंक मैं एक साथ तीनों जगह प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों एप्लीकेशन का आपको नाम बताने से पहले आप लोगों को ये बताता हूँ कि आपको ये जानना है जो कि हम लोग उस एप्लीकेशन को कैसे यूज करते हैं। यहाँ पे दो काम करते हैं उस एप्लीकेशन में और दोनों काम कौन सा हम लोग करते हैं ये आपको जानना है। उसके बाद दोस्तों गारंटी आपका videoviral होगा। तो यहाँ पे एप्लीकेशन का नाम क्या है पता है दोस्तों? एप्लीकेशन का नाम है vidIQ। आप पहले भी इसका नाम सुने होंगे, लेकिन दोस्तों पहले आप देखो वीडियोस को जो कि कैसे हम लोग यूज करते हैं, इसमें कौन से काम करते हैं अपनी यूट्यूब वीडियोस में। तो यहाँ पे देख सकते हैं vidIQ application मेरे पास यहाँ पे। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, और सभी Youtuber रखे हैं इस एप्लीकेशन को दोस्तों, जितने भी बड़े बड़े क्रिएटर आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे मैं vidIQ application को पहले ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे vidIQ application open होगा तो यहाँ पे जो बड़े बड़े क्रिएटर होते हैं तो इस एप्लीकेशन में ऐसे भी बहुत सारा आपको फंक्शन मिलता है, बहुत सारा आपको ऑप्शन मिलता है। लेकिन दोस्तों जो बड़े बड़े Youtuber होते हैं वो क्या करता है कि इस एप्लीकेशन का बस दो सहारा लेता है, दो ही सेटिंग का यूज करता है, बाकी सेटिंग का यूज नहीं करता है। तो आपको बताऊंगा जो कि आपको उन कौन सा सेटिंग है आपको भी यूज करना है और उसको कैसे यूज करना है ये आपको जानना होगा। और पहला सेटिंग दोस्तों आपको करने के बाद दोस्तों आपको सेकेंड सेटिंग जो बताऊंगा उसको तो आपको ज़रूरी करना है दोस्तों। तो पहला सेटिंग आपको यहाँ पे बताता हूँ, यहाँ पे दो सेटिंग किया जाता है। तो पहला सेटिंग है जो कि यहाँ पे देखते हैं आपको पहला सेटिंग मिलता है यहाँ पे रिसर्च का। तो पहले यूज करता है वो रिसर्च का। यहाँ पे देखते हैं रिसर्च जो टूल मिलता है तो इस टूल का पहला यूज करता है अपने वीडियोस में। तो कैसे यूज करता है अब दोस्तों, पहला इस टूल का कैसे यूज करता है, जब भी वो यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड करता है तो वीडियोस अपलोड करता है तो वीडियोस अपलोड करने से पहले पता होगा आपको जो कि एक वीडियोस का कोई टाइटल रखना पड़ता है। तो वो टाइटल दोस्तों आप लोग क्या करते हो, ये से यूट्यूब पर सर्च करके आप टाइटल निकाल लेते हो। लेकिन यहाँ पे जो बड़े क्रिएटर होते हैं वो चालाकी से काम लेता है और अपना टाइटल को रिसर्च करता है vidIQ application. कैसे रिसर्च करता है, यहाँ पे दोस्तों जो भी वो टाइटल रखने वाला होता है तो सबसे पहले देखता है कि वो टाइटल पर कितना लोग क्लिक करते हैं, उस पर कितना व्यूज आता है रोज। तो यहाँ पे जैसे कि मैं एक टाइटल को चलिए यहाँ पे सर्च करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखते हैं सर्च का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों जो भी आप वीडियोस का टाइटल रखने जा रहे हो तो उस टाइटल को पहले एक बार आप यहाँ पे सर्च करो। मैं यहाँ पे दोस्तों सर्च करता हूँ how to increase subscriber one YouTube channel. अब दोस्तों जैसे कि मैं अपने वीडियोस का टाइटल यही रखने वाला हूँ, लेकिन दोस्तों टाइटल रखने से पहले एक बार यहाँ पे देखूंगा चेक करके क्या ये मेरे वीडियो के लिए ये परफेक्ट टाइटल है या फिर नहीं है। तो देख सकते हैं मैंने इस टाइटल को जैसे यहाँ पे सर्च किया तो यहाँ पे दोस्तों शो किए जाते हैं दो ऑप्शन। पहला मिलता है आपको यहाँ पे वॉल्यूम, दूसरा मिलता है आपको कंपटीशन। अब आपको यहीं पर समझना है दोस्तों, पहला आपको यहीं पे समझना है और आपको जो सेकंड टिप्स बताऊंगा इस एप्लीकेशन का सेकंड टूल उसको तो आपको जरूरी करना है। तो यहाँ पे दोस्तों वॉल्यूम को जो ऑप्शन मिलता है तो यहाँ पे दोस्तों वॉल्यूम जो होता है यहाँ पे दोस्तों इसको बोलते हैं सर्च वॉल्यूम, यानी कि यूट्यूब पर इतना लोग सर्च करते हैं तो सर्च वॉल्यूम देख सकते काफ़ी अच्छा है दोस्तों। ये ग्रीन में अगर रहता है तो काफ़ी अच्छा है सर्च वॉल्यूम, लोग बहुत लोग इसको सर्च करते हैं इस कीवर्ड को। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे सबसे पहले आपको ये भी देखना है कि इस पर कंपटीशन कितना है, इस टाइटल अगर मैं अपने वीडियोस का रखूँगा तो इस पर कंपटीशन कितना है। अगर यहाँ पे ज़्यादा कंपटीशन होता है तो आपको इसको टाइटल मत बनाना है, अपने वीडियोस का टाइटल इसको नहीं बनाना है, ज़्यादा कंपटीशन रहता है तो। तो यहाँ पे इसका कंपटीशन दोस्तों मीडियम है, कंपटीशन मीडियम है। अगर यहाँ पे कंपटीशन रहता है अगर हाई, यहाँ पे देखते हैं ग्रीन में रहता है, तो आपको एकदम भूल कर भी इस टाइटल को नहीं रखना आपको। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कंपटीशन अगर मीडियम रहता है और सर्च वॉल्यूम ज़्यादा रहता है, हाई रहता है ग्रीन की तरफ, तो आपको इसी टाइटल को वहाँ पे रख। और अगर कंपटीशन ज़्यादा रहता है, सर्च वॉल्यूम कम रहता है, तो इस टाइटल को आपको नहीं रखना है, फिर से आपको कोई दूसरा टाइटल सर्च करना है इसी से रिलेटेड। या फिर दोस्तों इसी से रिलेटेड आपको और भी कीवर्ड यहाँ पे दिखाए जाएंगे। आप यहाँ पे रिलेटेड पर अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको इतने सारे कीवर्ड मिलेंगे। इस सारा कीवर्ड को एक बार चेक करके आप वहाँ पे देख लेना कौन सा कीवर्ड आपके वीडियोज़ के लिए सही होगा, कौन सा टाइटल सही होगा। मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएँ, जो कि देख सकते हैं, इसको मैं सर्च कर लेता हूँ। चलिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस कीवर्ड को एक बार चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं, तो इस कीवर्ड को मैंने यहाँ पे सर्च कर दिया। अब दोस्तों देख सकते हैं इस कीवर्ड पर जो सर्च वॉल्यूम है वो है मीडियम और यहाँ पे कंपटीशन भी मीडियम है, तो इसको आपको टाइटल नहीं रखना है, इसमें आपका वीडियोस रैंक करने का बहुत कम चांस होगा। तो इससे बेहतर है पहले वाला कीवर्ड जो मैंने पहले सर्च किया था। अब दोस्तों यहाँ पे जो सेकंड काम करता है वो सेकंड काम क्या करता है पता है दोस्तों? तो सेकंड काम करने के लिए पहले वो यूट्यूब पर वीडियोस को अपलोड कर देता है। जब हंड्रेड परसेंट अपलोड हो जाता है तो वीडियोस को पहले अनलिस्टेड में अपलोड करता है। तो अपलोड करने के बाद वो सेकंड स्टेप यहाँ से और एक काम लेता है। कौन सा टूल, चलिए आपको दिखाता हूँ। तो उस टूल का यूज करने के लिए यहाँ पे डैशबोर्ड पर क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपका सारा वीडियो शो करेगा। तो यहाँ पे आपको अपना लेटेस्ट वाला वीडियो जिसको अपलोड किए हैं अनलिस्टेड में, तो उस वीडियोस को आपको यहाँ पे निकालना है। तो इस प्रकार से मैं एक वीडियो को यहाँ पे निकाल लेता हूँ। अब दोस्तों अगर आप यहाँ पे गौर से देखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बताता हूँ, जब भी आप यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपको अपना जो टाइटल रखते हैं तो उस टाइटल को सबसे पहले अपना वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन से एक बार आपको टैग सेक्शन में अपना टाइटल को फिल कर देना है। यानी कि पहला टैग आपको अपने वीडियोस का अपना टाइटल ही देना है। तो उसको अब देने के बाद दोस्तों इस एप्लीकेशन को जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा टैग आपको यहाँ पे सजेस्ट करेंगे, रिकमेंड करेंगे ये एप्लीकेशन। और यहाँ पे गौर से देखो एसईओ स्कोर जो आपको उन्नीस मिल रहा है, यहाँ पे अभी आपको मैं इंक्रीज करके दिखाऊंगा। एसईओ स्कोर यहाँ पे इंक्रीज होगा, देखो यहाँ पे कैसे इंक्रीज होगा। तो यहाँ पे मैं इन सारा कीवर्ड को जो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, देख सकते हो, और यहाँ पे मैं सेव पर क्लिक कर देता हूँ। अब दोस्तों देखो एसईओ स्कोर यहाँ पे हो चुके हैं अट्ठाईस, उन्नीस से अट्ठाईस हो चुका है। और इसी प्रकार से फिर से आपको कीवर्ड यहाँ पे सर्च किया है और इसी प्रकार से फिर से आपको यहाँ पे सजेस्ट किया कीवर्ड, देख सकते हैं। तो फिर से आपको इन तीनों को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सेव पर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एसईओ स्कोर हो चुका है तीस। तो इसी प्रकार से बार बार आपको यहाँ पे सजेस्ट किए जाएंगे इस प्रकार से कीवर्ड, यहाँ पे तीन तीन कीवर्ड, तो आपको बार बार सेलेक्ट करते रहना है जब तक आपका कीवर्ड वहाँ पे फुल ना हो जाए। और इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको दो काम करना है, बस यहाँ से टैग्स को अपना लगाना है इस प्रकार से, और अपना टाइटल को पहले रिसर्च करना है, उसके बाद अपने वीडियोस का टाइटल यूज करना है। आप बस दो काम यहाँ से करो, गारंटी आपका videoviral होगा। आपको यूट्यूब पर कोई भी ये ट्रिक को नहीं बताएगा, गारंटी लेता हूँ कोई भी आपको नहीं बताएगा। आप अपना ये वीडियोस में यूज करके देखो, अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलता है तो बाद में हमको कमेंट करना दोस्तों, हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को बस एक लाइक करके अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना।